प्रिवच्चों अब जीत क्लासेज में आपका बिर्कम है आपका स्वागत है आज हम जविट्री के अंतरगत पार्ड टेंड की चर्चा करेंगे इसमें पहले लाइन्स पर बेश्ट कोश्चन्स की प्रिक्टिस करेंगे आएक कुछ कांसेट पर ध्यान देते हैं प्रि बच्चों निया हमारा क्या है ? यह दो लाइने हैं यह दो लाइने है इसको लाइन यह कहेंगी इसको लाइन हम क्या पहेंगे यहां करें ठीखे एक अमने आइज से इंटर शेट कर दिया इसको ट्रांसल लाइन क्या होते है बच्चों लांसर समस्क्राइन थे अब इसमें एंगिंग संपिनगेंस करकें डिएंग आगज़ इंग थिरी इंग फोर यें इंगल प्री बच्चों दो समांतर रेखा को ये फिरियत रेखा काटती है तो संगत कोण बराबर होते हैं क्या बराबर होते हैं संगत कोण बराबर होते हैं और एक आंतर कोण बराबर होते हैं और सीरसा भिमुख कोण बराबर होते हैं और तिरियत रेखा के एक ही दरफ के कोड़ों का योग किसना होता है 180 डिगरी होता है ठीक है, इफ ट्रांसवर्सल लाइन, कट टू गिवें पैलल लाइन, दैन, क्रास पाउंडिंग, एंगिल्स और इक्वाल, एंड, अल्टरनेट इंटीरियर, एंगिल्स और इक्वाल, दास साम आफ, दास साम आफ, और इंटीरियर एंगिल्स, सप्लिमेंट्री, ठीक है बच्चों, इसमें तोड़ा सा मिश्को रिपीट कर दे रहा है, क्रास पाउंडिंग एंगिल्स, इसमें क्रास पाउंडिंग एंगिल्स कौंण स्टांगे, C-R-U-S-P-U-N-D-I-N-D Transpounding Engels Transpounding Engels इसमे आपका क्या होगा Transpenser Line के Left and Side में अगर आप देखें तो 7 का क्या होगा 3 यानि Engels 7 इक्वाल टो Engels 3 ठीक है Engels 6 इक्वाल टो Engels 6 इक्वाल टो क्या होगा बच्चो Engels 2 ठीक है और And Transversal के Left and Side में देखें Engels 8 इक्वाल टो Engels 8 इक्वाल टो क्या होगा बच्चो Engels 4 और Engels 5 इक्वाल टो Engels 1 यह क्या है Transversal Line का To given Parallel Line Then Transponding Engels Are Equal ठीक है बच्चो ठीक है बच्चो अब इसके बाद Alternate Interior Engel A-L-T-E-R A-L-T-E-R A-L-T-E-R-N-A-T-E Alternate Interior Engel I-N-T-E-R-I-O Interior Engel Transversal Line To given Parallel Lines Then Alternate Interior Engels Are Equal Alternate पहिचाने Alternate पहिचाने का बच्चो हमने तरीका बगाया था Z क्या होता है Z है ना इस Z पर ध्यान दीजिए Automatic आप Alternate निकाल ले जाएगे है ना यह देखिए है हम किस तरह से चल रहे है 3 3 के बाद 4 है 5 यहनि Angle 3 Equal to Angle 5 पहिए क्यों से है बच्चो Alternate Interior Engel ठीक है आप देखिए हम इस तरह से चलेंगे यह इधर चले फिर इधर आए फिर किस तरह आए यहनि Z बन रहा है यह एंगिल 4 एंगिल 4 एक पट्टू क्या है एंगिल 5 यह कौन से है Alternate Interior Engel Angle 6 आप Angle 4 एक पट्टू क्या होगा Angle 6 फिक है यह कौन से इंगिल है बच्चों Alternate Interior Engel अब एक चीज और जान देना है इधर ट्रांस्वर्सल लाइन कर्टू पैलर लाइन ठीक है समझना रहा है यह पैलर लाइन दैन दस सम आप को इंटियर इंगिल इस दस सम आप को इंटियर इंगिल इस ・ समझना रहा है यह पैजिलर लाइन दुदْ दस सम के लाइскомर मैंगिल दस सम आप दस सम आप को इंटियर इंगिल I-N-T-E-R-I-U-R दस सम आप को इंटियर इंगिल एंगिल जर इस्चले में S U double P L is supplementary ठीक है The sum of co-interior angle is supplementary If transversal line cut to given parallel line ठीक है On the same side The sum of co-interior angle is supplementary यह एंगिल 3 और एंगिल 6 का सम कितना हो जाएगा बच्चों 180 degree ठीक है इसके बाद एंगिल 4 और एंगिल 5 एंगिल 4 प्लस एंगिल 5 का सम कितना होगा 180 degree कोई प्राब्लम अब इसमें exterior angle पर भी राम देना है देखे exterior angle कौन कौन से होगे 2, 1, 7, I, 8 यह कौन से बच्चे कौन से बच्चों exterior angle exterior angle exterior angle इसमें कौन कौन से है इंगिल 2 है बच्चों इंगिल 1 है और 7 और इंगिल 8 यह क्या कहें जाते है exterior angle ठीक है और interior angle I, I, N, D, E, R, I, U, R interior angle A, N, D, Y, D interior angle कौन से है देखे 3, 3, 4, 6, 5 यह कौन कौन से है angle 3, angle 4 और angle 6 और angle 5 यह कौन से बच्चे है interior angle interior angle ठीक है कोई problem इतना रोन की यह फिर आगे बढ़े आगे alternate angle दो टाइब क्यों होते है 1, 2, 3 यह 4 ठीक है alternate exterior angle भी होता है A, L, T, E, R N, A, T, E alternate exterior angle E, X, T E, R I, U, R alternate exterior angle alternate exterior angle यह ना बच्चों 1 का क्या होगा? 7 यह याद कर दी जाएगा angle 1 का angle क्या होता है? 7 7 और angle 2 का क्या होगा? angle 3 ठीक है? यह कौन से angle होगे । alternate exterior angle alternate exterior angle अना? इस पर अगर आप ध्यान देते हैं तो questions को आसानी से साल उतर लेएगे ठीक है? यह सेर इसको गच्चों note कर लिजे नोट कर लिया? यह सेर इटा धे? यह सेर प्रिवच्चों पहला लोने की टीम कंडिशन होती है if transversal cut to given parallel line, if cross-pounding angles are equal, then given lines are parallel, okay, if alternate angles are equal, then given lines are parallel, okay, if the sum of, if the sum of co-interior angle is 180 degree, then given lines are parallel, हमें इस question में कह रहा है, in figure, find the value of x and y, and then, so that AB parallel to CD, किलियर बच्चों, अब यहां के पारी कंडिशन देख लीजिए, यह transversal line है, कौन ची लाइन है, अब इस transversal line पर अगर देखिए, यह transversal line जो है, इस transversal line, यह transversal line क्या है, एक हिसाब से stage line है, क्या है, stage line, 50 plus x, 50 plus x का sum कितना हो जाएगा बच्चों, 180 degree, ठीके, 180 degree में 50 subtract कर देखिए, जब 50 subtract करेंगे, कितना आएगा, 130 degree, क्या आएगा, 130 degree, अगर यह 130 degree है, यह भी क्या होगा, y, 130 degree, क्यों, क्यों कि यह alternate interior angle बन रहा है, ठीके, समझ में आया, alternate interior angle, ठीके बच्चों, इस alternate interior angles are equal, and given lines are parallel, तो A, B, C, D, K, parallel हो जाएगी, अब इसको हम start करेंगे, लिखेंगे, solution, S, O, L, U, T, I, O, solution, पहली कंडिशन, सिंस, सिंस, यकस, सिंस, यकस, एं, 50 degree, यकस एं, 50 degree, form F-O-R-N R ए लिनियर पेर L-I-N की है, लिनियर पेर इक है में चोंग? इसे, इक है बनाते हैं लिनियर पेर इक है, दियर फो X plus 50 degree equal to 180 degree इसे, इसे, इसे इसे, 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 इसे 30 degree minus 50 degree सब्सक्रेक्स कर देंगे बच्चों X equal to कितना आया? 130 degree 130 degree 130 degree ठीक है? कोई प्रावलाम? लोजेश इसे, यहाँ पे X जो है किसके एकवर होगा? Y के किसके एकवर होगा? Y के हैना? और Y जो है किसके एकवर होगा? 130 के दो कंडिशन है हमने एक स्पाइंट कर लिया तो Y इकवर होगा क्यों? इसका रीजन है These are alternate interior angles ठीक है? इस तरह भी कर सकते हैं Y जो है 130 के इकवर होगा क्यों? क्योंकि vertical यह opposite angles है ठीक है? सेंस यहाँ लिखेंगे vertical यह दिखा दे रहा है सेंस सेंस vertically V-E-R-T-I vertically since vertically opposite O-double-P-O-S I-D vertically opposite angles are equal vertically opposite angles are equal ठीक है? यह दिखेंगे Y equal to कितना हो जाएगा बच्चों? 130 के बरावर 130 degree के बरावर ना? यक्स और Y देखी यक्स और Y दोलों क्या आ रहे हैं? सेंस आ रहे हैं ना? यह सेंस इक्स और Y इक्वल तो 1 90 degree ठीक है? यह सेंस कोई problem? यह सेंस अब यह क्या हो गया? यक्स जो है Y टेक्वल हो गया इसकी मेनने क्या हो गई? इसमीन्स दैट इसमीन्स जाहाँ दिखेंगे इसमीन्स यह मीन्स यह मीन्स इसमीन्स यह मीन्स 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 यह मी तिक है यह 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 अल्टरनेट इंटीर्य देर इंगेर्स आल क्या हो गया है इक एक उर्ट इंस हैंस गेई पारला टू सी एवी जोर चीडिन के पारला हो गई स्वाजमाय वच्चाओं यह से लो टिली जे तीर कंडिशन होती है If alternate interior angles are equal then given lines are parallel If corresponding angles are equal then given lines are parallel Third condition If the sum of co-interior angle is 180 degree then given lines are parallel इसको नोट कर लीजे लोर कर लिया? ये सेर्ड बिता दे ये सेर्ड प्रिवच्चों कोश्चन नमर सेकेंड इन फीगर इफ इन फीगर इफ एबी पाइला टू सीडी सीडी पाइला टू की एफ एंड वाई एस टू जेड इक्वल टू फीजटू सेवन वाई और जेड का अनपार तीन अनपाते साथ टिवेन है तो हमें यक्स की बैडू क्या है फाइंड करनी है समझ माया यहां पर फैले लिखेंगे सलूसन जो दिया गया है यस ओ यल यू टी आई वो या सलूसन वी है वी है क्या दिया है वाई यस टू जैड इकवाल टू दिरियाँ स्टू सेवन यहिदा की बैन है इससे इसको हम लेट कर लेते हैं लेट रेट ये लacious किया रेट की आट जैड गवाल टू दिरी के अन जैड इकवाल टू सेवन पी किएर बच्चों कोई प्रेशानी यहां पे ध्यां दीजे, इस बना हैं, यहां पर दियाँ दिजे इंडर से बना जिए जेट बन रहा है, यहां प्रेखे क्लियरली C-L-E-A-R यह रोवाई क्लियरली X and Z X and Z ठीक है R alternate angle A-L-T E-R-N-A-T alternate angle कोई प्रेशा नहीं फोई यह फोड X equal to Z यह X equal to Z Z हमारा कितना minute किया है 7 के यह कितना हो जाएगा 7 के क्लियर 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 अब यहाँ पर देखो बच्चो यह स और Y X और Y ट्रांसफर्सल लाइन के एक ही तरफ के क्या है interior angle है इनका sum इतना होगा 180 degree तो हम लिखेंगे since S I N C E ठीक है since X and Y X and Y farm या फो R M farm A pair of pair of interior या pair of interior I N T E R I O pair of interior एक है interior angles A N G pair of interior angles on on the on on the on the same on the same side same side same side of the transversal of the transversal V E R S A R of the transversal ठीके बच्चों तो क्या हो जाएगा अब इसका हम sum कर लेंगे क्या sum कर लेंगे X plus Y X plus Y equal to 180 degree therefore X plus Y equal to 180 degree इतना नोट कीजे इतना नोट कीजे आफ कर लिया? इसे ये भी आले है अच्चों इसे X plus Y इतना आ गया 180 degree इसे तो X की भैलू क्या है? अब हमने निकालाता हूँ 7 क्या है? 7 के जोने बोलते हो 7 के Y की भैलू 180 degree Yes 3 K 3 K ये हो जाएगा 3 K 7 K plus 3 K 3 K इकल सो 180 degree 7 3 कितना होगा? 10 K 10 K 10 K इकल तो 180 degree Degree IMPLIES दा K इकल तो कितना हो जाएगा बच्चों? 180 degree by 10 IMPLIES दा K इकल तो आजाएगा 18 Degree K की मैलू कितने आएगा? 18 Degree 18 Degree इधर मिना आजे? Yes Sir K की मैलू कितना हो जाएगा? 10 K की मैलू कितना हो जाएगा? इधर मिना आजे? 18 Degree इधर मिना आजे? इधर मिना हो जाएगा? Yes Sir इधर मिना हो जाएगा? 226 226 Degree 1, 2, 6 Degree येट पूछ रहा था? Yes Sir Find X येट समने Find कर दिएगा? इधर मिना हो जाएगा? Y भी Find करना चाहे तो Y भी आसकता है Y इकल टू? Y इकल टू क्या था? 3 की? 3 3 3 इन्टू 18 Degree 3 का 18 में Multiply कीजें कितना आज रहेगा? 54 Degree 54 Degree ठीक है बच्चो? Yes Sir अगर हम Z भी Find करना चाहें Z भी आजाएगा Z कितना था? 7 K 7 K Z क्या है रहे रहे हो? 7 K K की बरू निकाल दिया 7 K की बरू 18 Degree अब ये 7 में 18 Degree का Multiply कीजे इतना एगा 126 Degree 126 Degree 126 Degree ठीक है? Yes Sir नोट कर नीचे हमें यक्त Find करना था हमने Y, Z भी Find करके दिखा दिया ठीक है? Yes Sir कोई प्राब्लाम? No Sir बिटा दें Yes Sir प्री बच्चों Question No.3 In Figure Young Pilot 2 Young and Engel 1 and Engel 2 Are in the Ratio 3S2 2 Determine All the Engels From 1 to 8 यहीं चितने भी एंगिल है 1 2 3 4 5 6 7 8 इनकी हमें क्या निकालनी है? पैलू निकालनी है ठीक है बच्चों? Yes Sir बहुत इस्प्ल question है Solution SOL UC Solution इसमें क्या है? It is Given That क्या Given That है? Is Given That गिवें देट, ठीके बच्चों, एंगिल 1, एंगिल 2 का रेशियो कितना गिवें आया है, 3S2, अब इसमें आप लेट कर लेंगे, क्या कर लेंगे, लेट, क्या करेंगे, लेट, एंगिल 3S2, 2 का था ना, तो लेट किया, लेट, एंगिल 1, एक्वल तो 3S, एंगिल 1 कि पिना लेक्टल या बच्चों, 3S2, एंगिल 2, एक्वल तो 2S2, एक्वें, क्या है, कोई प्रभलम, बट, एंगिल 1 एंगिल 2, यह क्या बना देते है, लेनियर पेयर, एंगिल, एक्वे, सेंस डिकंग शेंस अंगिल 1 औंग 2 औंग 1 औंग 2 औंग के लिन औंग लिन य बैर गार अंग य जिर्ब्स ठीक है, यहार 4, इंगिल 1 प्लस इंगिल 2, कास्वं कितना हो जाएगा बैच्छू? 180 180 degree ठीक है, इंगिल 1 हमने इतना लेट किया है, 3x, जहांपि क्या लिखेंगे, इंप्लाइब देट 3x degree और इंगिल 2, 2x degree इक्वल to 180 degree ठीक है, 3x2 कितना हो गया? 5x 5x, degree इक्वल to 180 degree इंप्लाइब देट, x इक्वल to कितना जाएगा बैच्छू? 180 degree 5, 5, 5 से डिवाइड कर दीजे जब 5 से डिवाइड करेंगे, यक्ष की बैरों कितने आएगी? 5 हों जा 5, 5 जरी जा 15 5 से 5 सिख जा 20 36 जा गया इंप्लाइब देट, x की बैरों कितने आएगी बैर्च्छू? 36 36 degree इतना लोट कीजे फिर आगे बढ़ें जा जा लोट करिया? यह से जा विटा जेँ? यह से जा लोट की बैरों 36 तो एंगिल 1 क्या था? 3S पहले हम पाइंट कर लेते हैं एक पाइंट करेंगे एंगिल 1 क्या था बच्चो 3S 3S degree की बहुरू कितना में निकाला है 36 36 से मल्टिप्लाई कर दीजिए जरा 36 18 108 108 आप निकालेंगे एंगिल 2 क्या था बच्चो 210 डिग्री 2 इंटो 36 डिग्री इसका मल्टिप्लाई कीजिए कितना है गा 72 डिग्री 72 डिग्री ठीक है? कोई प्राब्लम? नो जर सेंगे अब डिकालेंगे सेंगे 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 वर्टीकली वर्टीकली अपोजिट O, Double, P, O, S अपोजिट एंगिल्स आज़ इक्वड क्यों इक्वड है? है? आज़ इक्वड्स विकाज आज़ इक्वड्स ठीक है? इस है समझा या? वर्टीकली अपोजिट एंगिल्स आज़ इक्वड्स तो नमपर 3 एंगिल 4 एंगिल 4 जो है क्या है? एंगिल 2 यह काउन से एंगिल है? वर्टीकली अपोजिट एंगिल्स एंगिल 2 हमने कितना फाइंड किया था? 72 एंगिल 4 हमारा 72 आज़ इक्वड्स अब इसी प्रकार एंगिल 1 एंगिल 3 यह कौन से है बश्चों? वर्टीकली अपोजिट एंगिल एंगिल 3 एंगिल 1 हमने कितना फाइंड किया है? वन एट जीरो वन जीरो एट डिग्री इतना क्रिया है? कोई प्राब्लम? जो जर्टीकली अब उसके बाद 4 भी फाइंड कर लिया 3 फाइंड हो गया तो 5 फाइंड हो सकता है? है? यह से हैंड तो महने हाई हा? यह से हैंड यहाम लिकेंगे यांग दैन अल्टने टे अन्टी आर यांड जने इंटीर आई एंटी आर आइयो आई ऊर अल्टने इंटीर आर इंघ्षर एकवाल ngal ूर एकवाल समाज माश्च determining तो यह जोगता है पांचवा नमबर आ गया कि एंगिल फाइट है एंगिल 3 के बराबर होगा ना इंगिल 5 एंगिल 3 कौन से एंगिल भी अल्टरेट इंटीर एंगिल 3 अपने कितना फाइंट किया एकसो आठ यह हो गया समझ आया एंगिल 5 इफाइट हो गया जब 5 फाइट हो गया जब 7 भी फाइट हो जाएगा है ना 6 एंगिल 5 एंगिल 7 एंगिल 7 इपल टू एंगिल 5 क्यों vertically opposite angles ठीक है इंगिल 5 हमने कितना फाइंड किया एक सवार्ट टिग्री ये भी हो गया है यानि छे एंगिल हमने फाइंड किया इतना नोट कीजिए फिर आके बढ़ते हैं कौन सा इंगिल फाइंड करना है इंगिल 6 भी फाइंड हुआ नहीं है इंगिल 4 फाइंड हुआ नहीं हुआ इंगिल 4 फाइंड हुआ नहीं हुआ इंगिल 4 एंड इंगिल 6 ये भी कौन सा इंगिल है अल्टर्नेट इंटीरियर इंगिल इंगिल 5,6,7 इंगेन इंगेन 6 इक्वाद बाम नुड आ इंगेन 4 इंगें 6 इक्वाद तो इंगेन 4 ये चुल रहे है double net interior in your employer alternate行 आट रिक्या रिकना रामा मा पलेखीर है alternate बाट रृत लिखा net interior pages alternate interior into English इंगिल 6 इंगिल 4 कितना फाइंट ही आ गया है 72 इंगिल 6 भी कितना आ गया बच्चों 72 यह साथ एक इंगिल और फाइंट करना है तो कौन सा एंगिल है एंगिल 6 फाइंट हो गया तो एंगिल 8 भी फाइंट करनेंगे इंगिल से इतना नोट कीजिए बिटा देशको यह से एंगिल 8 एक इंगिल 6 यह कौन से इंगिल है गया वाटिकली अपोजट्ट फाइंगिल अनुष से इंगिल 1 मतलब एड कंट्ब आपिकली अपोजिट्ट्ट इंगिल एंगिड एट भी कितना आगया बच्चों? 72 डिग्री इतना नोट कर दीजे यही सब एंसवार हो गए ठीक है? यही फाइंट करना था इसको इटा दे? यह सेर समझ में आ रहा है नहीं? यह सेर नहीं परजिये बोलो यसर यसर प्रिवच्चों? यसर प्रिवच्चों, कोश्चन नमबर फोर इन फीगर यह यम एंड यन आर पहला लाइन इंटर्सेक्टेड बाई ए ट्रांसवर्सल पी आर यक्स वाई एंड जेट रिस्पेक्टिवली पाइंड एंगिल वान एंगिल टू एंड एंगिल थी गिव रिजन रिजन के साथ हमें इसका जवाब देना है देखिए पहले इसको रफड़ी समझते हैं देखिए पी यहां पर देखिए फी इस दा इस्टेंज लाइन पी इस दा इस्टेंज लाइन एंगिल पॉर प्लस फिट्टी इकवर टू क्या हो जाएगा बच्चो 180 डिग्री कितना आएगा 180 डिग्री 180 डिग्री में 50 को लेस कर देगे कितना आएगा 130 डिग्री एंगिल फॉर हमारा कितना आगया 130 डिग्री तो एंगिल टू भी कितना हो जाएगा 130 डिग्री क्यों क्योंकि angle 4 और angle 2 यह कौन से angle है cross pounding angles कौन से angle है बच्चों cross pounding angles यह भी 130 का हो जाएगा 130 का जब यह हुआ तो angle 3 भी हमाला कितना आजाएगा 130 का क्यों these are vertically opposite angles कि यह बच्चों अब बात आती है अब बात आएगी angle 1 को वो angle 1 को बताना है न angle अब देखिए L and M L and M are parallel and P is the transversal line tier 4 angle 4 angle 1 क्या है यह cross pounding angle angle 4 कितना है था 130 angle 1 भी कितना हो जाएगा 130 30 ठीक है इसे लिकर आएगा return देते हमें इसका जवाब देना है न तो लिखेंगे solution S-O-L-U-T-I-O-L solution since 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 P is a straight line S-T-R-A-I-G-S-T straight line स्वाज़ा बच्चों yes angle 4 plus 50 degree equal to 180 degree ठीक है implies that angle 4 equal to 180 degree minus 50 degree तो angle 4 हमारा कितना आ गया सब टेक्स करेंगे 1 30 degree कोई प्रावला प्रावला आव यहापे L प्रावला तो N okay L प्रावला तो N and P is the transversal line T-R-A-N yes transversal V-E-R S-A-N transversal line ठीक है तो angle 2 equal angle 2 equal to angle 4 यह कौन से angle है बच्चों cross-founding angle cross-founding cross-founding C-R-O-S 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 C-R-O-S-P-O-N-D cross-founding angles एक it cross-founding angles एक 2 angle 4 cities 1 half- G-C-R-O-S-P-O-S-E-R-E-R-O-S-E-R-E-R-O-S-E-R-O-S.O-S-E-R-E-R-O-S-E-R-O-S-E-R-O-S-E-R-C-E-R-O-S-E-R-O-S-E-R-E-R-O-G1-F.O-E-R-O-S कि इतना नोड़ कीजिए पिर आगे बढ़ें आगे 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 नोड़ कंडिया जिसे अब उसके बाद यहाँ पर क्या-क्या फायंड किया एंगे चुफाय्ड हो गया न इसे अइंगेस लाइं carrier q 2 अना यह कावण से हैं वेटिकली कलिशन से विए ऑर टी आई वर ी वाटी कली वर्टी कली हैं वर्टी कली inhaled y T V opposite angle ठीक है एंगे 3 हमने कितना ना चाहिए एंगे 2 बीड्यी एंगे 3 इंगे 2 निकल आयए अब कौन सा यो अगे एंगे 1 न यई सरर्शी ? यही तरह कें निकल न situación यह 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 को अगें इड कर दो जाएर यह यह तेर ट्रांस्वर्सल लाइन ही टिरे तो नहीं यह निकाल दिया ना इसने में एंगिल 3 और एंगिल 1 यह का उन से हो गयए ? इंटीरियर एंगिल है ना इसने मैं एंगिल 1 एंगिल 3 किससे निकाल दिया? Alternate A, T, E, R N, A, D, E Alternate Interior Angle I, N, T, E, R I, O Alternate Interior Angle एंगे? यसे हैं तो Angle 1 निकाला है Angle 3 में कितना निकाला है? 130 130 ये भी आ गया क्लियर वच्छों? ये सेर दस Angle 1 Angle 2 Angle 3 अमने कितना निकाला है? 130 ये ये इंस्वार होते फुटगा लीजे गालिया? ये सेर चादे? ये सेर प्रिवच्छों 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 ये इडी 126 डिग्री फाइंड AGE AGE एंड F FGE ये इना? F G G ये इनकिन फाइंड करना है प्रिवच्छों यहां पे कंडिशन क्या है? S-O-L-U-T-I-O-N Solution पंडिशन यह है कि A-B A-B प्रिवच्छों C-D N N D-E D-E क्या माल लेते हैं? D-E E-A Transversal T-R A-N-S Transversal V-E-R V-E-R T-R A-N-S V-E-R A-R Transversal Line S-A-N And T-R-A-N-S Transversal V-E-R S-A-N V-E-R S-A-N V-E-R S-A-N Transversal Line कि कर विच्छों अग्यांस समझे A-A-B प्रिवच्छों C-D And G is the Transversal Line Therefore Angle A-G-E Equal to Angle G-E-D Are Alternate Angle ठीके यहां पे हो जाएगा बच्छों Angle A-G-E Equal to हो जाएगा किस एंगिल के Angle G-E-D यह कौन से एंगिल है Alternate Interior Angle Alternate A-E-R N-A-T-E Alternate Interior Angle I-N-T E-R I-O Alternate Interior Angle ठीके बच्छों यह कौन से एंगिल हैं? Alternate Interior Angle Angle तो इंप्लाइ दाइट A-G-E और यह एंगिल कितना है? 1 to 6 degree कितना है? 1 to 6 degree यह आ गया एक तुमने यह फाइंड कर लिया क्या फाइंड किया? A-G-E ठीक है? यह से अब देखिए अब दूसरी कंडिशन हम यह लगा देते हैं C-E-D C-E-D क्या है? C-E-D is the straight line ठीक है? यह से एंगिल C-E-G प्लस एंगिल G-E-D का सम कितना हो जाएगा? 180 degree ठीक है? यहां लिखेंगे since since C-D E-D A-Straith line S-T-R A-I D-S-T Straight Line यह से एंगिल इसलिए D-E-A-R-F-O एंगिल क्या? G-E-C एंगिल G-E-C प्लस एंगिल G-E-D इकवल डू कितना हो जाएगा? 180 degree ठीक है? तो एंगिल G-E-C और G-E-D G-E-D कितना कि मेंने? 126 एकवल टू 180 degree एंगिल G-E-C 180 degree में 126 degree क्या करेंगे? सब्सेक्स कर देंगी ठीक है बच्चों? यह से एंगिल एंगिल G-E-C सब्सेक्स कीजिए कितना आएगा? 54? यह सेर 54 degree किजिए बच्चों? यह सेर G-E-C 54 degree सब्सेक्स कीजिए सब्सेक्स कीजिए सब्सेक्स कीजिए नोट करिया बच्चों? यह सेर बिटा दें यह सेर यहाँ पर क्या कंडिक्चन है? A-B पाइलर टू C-D है ना? एंड G-E कि यह ट्रांसवर्सल लाइन T-R A-N-S ट्रांसवर्सल V-E-R S-E-R ट्रांसवर्सल लाइन इलिया बच्चों? यह सेर अब यहाँ पर देखा जाया है तो थेंगिल C-E-G यहनी C-E-G यह कौन से बन रहा है? E-F-G-E इसके बरावर होगा थेंगिल E-F-G-E यह कौन से एंगिल बन रहा है? अर्टरनेट इंटीरियाल एंगिल A-R-T E-R E-N-A-T अर्टरनेट इंटीरियाल एंगिल I-N-E-E-R I-U-R अर्टरनेट इंटीरियाल इंगिल ठीक है बच्चों? यह सेर हमने अब निकालना है C-E-G C-E-G हमने कितना रिकाला? 54 डिकर तो एंगिल E-F-G-E E-F-G-E कितना निकाला है? 54 एंगिल E-F-G-E पूज रहा था ठीक है E-G-E हमने निकाल दिया न? Yes, sir कितना निकाला है? 126 एंगिल यह फाइंड हुआ और दूसरा एंगिल कौन सा? E-F-G-E E-F-G-E एंगिल फाइंड हो गया अब हमें क्या फाइंड करना है? G-E-F इतना नोड कीजिये वाच्चो नोड कर लिया? Yes, sir इटा दे? Yes, sir अब इसमें एंगिल देखो एंगिल G-E E-D मैं कौन-कौन से एंगिल सामिन है? एंगिल G-E-F है ना? ब्लस एंगिल E-F E-D ठीक है वच्चो Yes, sir ठीक है? G-E-D G-E-D कितना है? 126 degree और G-E-F G-E-F फाइंड करना है G-E-F और E-F-E-D अल्डेडी यह कितने डिग्री का है? E-F-E-D 90 डिग्री का है खुदी गिवन है समझ में रहा है ना? Yes, sir कितने डिग्री का गिवन है? 90 डिग्री का तो इंप्लाइज देट एंगिल G-E-F इप्वल तो 126 डिग्री माइनस का 90 डिग्री सब्सक्री कर दीजे एंगिल G-E-F 126 में 90 सब्सक्री कीजे 36 डिग्री 36 डिग्री आ रहा है ना? Yes, sir यह इस फाइंट कमने से? Yes, sir नोट कर दीजे बिटा दे? Yes, sir प्री बच्चों question number 6 in figure if AB पाइलर to CD APQ APQ equal to 50 degree and PRD equal to 127 degree समझ माया? Yes, sir अब इसमें ध्यान से गर इसको देखिए if AB पाइलर to if AB पाइलर to CD ठीक है? the four angles A APR equal to ठीक है? PRD is alternate interior angles क्या होंगे? alternate interior angles पहले इसमें पाइलो निकलेते हैं यह हमारा यक्स है बच्चों और यह क्या है? Y है ठीक है? किसे है? तो 50 प्लस Y किसके इक्वर हो जाएगा? 1, 2, 7, k तो इससे हम क्या निकाल लेंगे? Y की बाइलो निकला आएगी फिर दूसरी कंडिशन दूसरी कंडिशन यह होगी कि AB पाइलर्टु सीडी एंड पीक्यू इस यह ट्रांस्वर्सल लाइब दियर्फोर Y सिक्वर्टु 50 डिग्री इस आर अल्टर्णेट इंटिरियर इंगेज ठीक है? पहुत जी सिंसिक कोश्च्चन है इसको लगाईए यहाँ लिखेंगे सब्रूट साम S-O-L-U-T-I-O-L है न? यहाँ लिखेंगे AB पाइलर्टु CD N N P R E A ट्रांस्वर्सल लाइब TR A-N S ट्रांस्वर्सल V-E R-S-L Transversal लाइब ठीक है बच्चों? Yes, sir तो यह हो जाएगा Angle A P R इक्वल टुई Angle P R D और P R D कितना है? 1, 2, 7, 8 और इस एंगिल में 2 एंगिल सामेन है कौन कौन से? Angle A P Q प्लास एंगिल इसको साब सामें एंगिल A P Q एनिविज A, P, Q और Q, P, R प्लास Q, P, R एक है? और A, P, Q कितना गिवन है बच्चों? 50 डिगरी अनिविज और यह क्या है? Y इक्वाल टू 1, 2, 7 यहां पे रिजन लिखना पढ़ेगा यह कौन से यह इंगिल है? alternate interior लिख देंगे यहां 60 फार्मेटिक दे रहें यहां लिख दे रहें? Alternate ART ER NATE Alternate Interior Engle I N T ER Alternate Interior I N T E R I O R Alternate Interior Engle ठीक है बच्चों? ठीक तो तो हैं य वाई वाई की बैलू one two seven degree मेंसे fifty degree क्या करेंगे लेस कर देंगे हैं वाई कॉर्ण इतना है one two seven मेंसे fifty days ही हागा है है सेवेंटी सेवन डिगरी वाई की बैलू निकल आई अब यहां पर साल्ब कर देते हैं अब यहां पे condition क्या है, फिल लिखेंगे, AB, AB parallel to CB, and अब यहां पे transversal का काम कौन करेगा, PQ, PQ, E, A, transversal line, D, R, A, N, S, transversal, V, E, R, S, D, R, what, personal line, ठीक है, तो angle AP, यहीं, implies that angle PQR, PQR, equal to किसके परावर होगा, angle APQP, ठीक है, APQ हमारा, PQR, यह किसे दुनोड है, X और यह 50 degree, ठीक है, X की बैलु 50 degree आगे, यहीं, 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 और Y की बैलु हमने निकाल दिया, एंस्वर आ जाएगा, वाई की बहलू बिच्टो 77 डिगरी और यास की बहलू 50 डिगरी इसको नोट कर लिजे नोट कर लिया? ये से प्रिवच्चों हम अपना लेक्चर्स यही पर समाप करते हैं आसा है कि ये वीडियो आपके ज्ञान में बृद्धी करेगा यद ये वीडियो आपको अच्छा लगे इसको लोगों के बीच में सेयर करें और सस्क्राइब करें आपने इस वीडियो को देखा, सुना, समझा इसके लिए आपका बहुत-बहुत सुप्रिया आपका बहुत-बहुत धन्यवाद